हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सभी लोग, क्या हाल चाल है आप सभी का। तो दोस्तों आज हम लोग फिर से एक नए टॉपिक के बारे में जानेंगे, जो कि आज का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, जिसमें हम लोग बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी को देखेंगे। तो दोस्तों आज का टॉपिक होने वाला है, हम लोग जानेंगे आज के टॉपिक में कि अपने mobile पे जो ads आते हैं उन ads को कैसे बंद किया जाए। तो दोस्तों जैसे हम लोग कोई भी साइट खोलते हैं, जैसे फेसबुक खोलते हैं या कोई क्रोम ब्राउज़र खोलते हैं या कुछ भी खोलते हैं, कोई भी एप्लीकेशन खोलते हैं, तो बहुत सारे ads आते हैं वो कंपनी के द्वारा। तो उन ads को कैसे बंद किया जाता है, इसी के बारे में हम लोग आज हम लोग जानेंगे। तो दोस्तों चलिए देखते हैं कि उन ads को कैसे बंद किया जाता है। तो चलिए दोस्तों आज कुछ नया सीखते हैं। तो दोस्तों video को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि आप लोग एच के टेक ऑफिशियल देख रहे हैं। अगर मेरा video accha lage तो mere channel को subscribe करें तथा साथ में bell icon को दबाकर आल पे click करें। bell icon को दबाना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों video को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप अपने mobile में क्रोम ब्राउज़र पे चले जाएं। क्रोम ब्राउज़र पे जाने के बाद कुछ इस प्रकार से आप लोगों को इंटरफेस दिखेगा। देन राइट साइड कॉर्नर पे आप लोगों को थ्री डॉट दिख रहे होंगे, उसे टैप करके खोल लें। उसे टैप करके खोलने के बाद कुछ इस प्रकार से इंटरफेस दिखेगा। दोबारा सेटिंग का ऑप्शन आप लोगों को दिख रहा होगा, नीचे से second option help and feedback के ऊपर सेटिंग्स का ऑप्शन, उसे टैप करके खोल लें। उसे टैप करके खोलने के बाद कुछ इस प्रकार से आप लोगों को फिर से दोबारा कई ऑप्शन दिखेंगे। ऊपर से देखेंगे तो, तो हम लोगों को कहीं नहीं जाना है, डायरेक्ट हम लोगों को साइट सेटिंग्स का ऑप्शन आप लोगों को दिख रहा होगा, वहाँ पे चले जाना है। तो उसे टैप करके खोल लेते हैं। देन फिर से कई सारे ऑप्शन आप लोगों को मिल जाएंगे देखने को। यहाँ से आप लोगों को एक ऑप्शन दिखेगा ads का, A D S blocked on some sites. कुछ साइट्स पे ये ads बंद हो सकते हैं। तो हम लोगों को ads बंद करने हैं तो सबसे पहले हम लोग ads पे चले जाते हैं। ads पे जाने के बाद कुछ इस प्रकार से दोबारा दिखेगा आप लोगों को इंटरफेस, आप लोगों को दिख जाएगा ads block ads on site that show intrusive और मिसलीडिंग ads. तो दोस्तों यहाँ से हम लोगों को इसे ओपन कर देना है, इनेबल कर देना है। ads का जो, जो इस प्रकार से आप लोगों को दिख रहा होगा, हम लोगों को इसे इनेबल कर देना, ओपन कर देना है। जैसे कि आप लोग देख रहे हो, इस तरह से आप इसे टैप करके इनेबल कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप इनेबल करके अपने mobile पे आने वाले ads को बंद कर सकते हैं, ख़ास तौर से जो क्रोम ब्राउज़र पे ads आते हैं उस पे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, शुक्रिया। अगर मेरा video accha lage तो mere channel को subscribe करें तथा साथ में bell icon को दबाकर आल पे click करें। bell icon को दबाना ना भूलें।